हिमाचल कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष Pratibha Singh जी हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। Delhi दौरे पर हैं, एक अहम मुलाकात भी हुई है। मैम, पार्टी के अध्यक्ष से मुलाकात रही, मैम किस विषय को लेकर मैम चर्चा रही?
एक तो उन्होंने मुझे सीडब्ल्यूसी का मेंबर बनाया, उसका मैंने उनसे आभार व्यक्त करा, उनका धन्यवाद करा। और दूसरी बात, जो हिमाचल प्रदेश में इतनी बड़ी आपदा आई है, इतना बड़ा डिजास्टर हुआ है, उसको लेकर कुछ सेंटर गवर्नमेंट की तरफ से हमारे को मदद नहीं मिल रही, ना ही प्राइम मिनिस्टर कुछ बोल रहे हैं, ना ही वो आर्थिक पैकेज देने की बात कर रहे हैं, ना ही वो जो कितने लोग, 400 लोग हमारे मर गए हैं, उन परिवारों के प्रति दो संवेदना के शब्द भी उनके मुंह से सुनने को नहीं मिल रहे। तो इसलिए थोड़े लोग निराश हैं। और मैं समझती थी कि ये बात हमें अपने हाईकमांड में और ख़ास करके खड़गे जी के ध्यानार्थ लानी बहुत ज़रूरी थी। तो इसी विषय को लेकर मैं उनके पास आज आई थी। इस पर हमने डिटेल चर्चा भी की है और मैंने उनको अवगत करवाया कि ये ये नुकसान हुआ है, अगर हम जल्दी भरपाई नहीं करेंगे तो इसका बहुत ज़्यादा और नुकसान आगे हमें देखने को मिलेगा। तो उन, वो भी सहमत थे और उन्होंने कहा कि अवश्य हम आपकी मदद करेंगे और हम चाहेंगे कि हिमाचल प्रदेश को जल्दी पटड़ी पर लाया जाए।
मैम, प्रियंका गांधी जी भी दौरे पर थी हिमाचल के, और उसके साथ साथ आपने भी जो है अन्य एमपीओ से जो है एक पत्र लिखा है, उसको लेकर भी समझना चाहेंगे मैम, क्या कुछ जो है पूरा इस दौरे के दौरान भी रहा?
देखिए, मैं सोचती थी कि हिमाचल प्रदेश में जो ये आपदा की घड़ी आई है उसमें हमें राजनीति नहीं करनी चाहिए, ना हमें कांग्रेस ना हमें भाजपा, सबको एकजुट होकर प्रधानमंत्री से आग्रह करना है। उसी विषय को लेकर मैंने सभी जितने भी हमारे एमपीज हैं राज्यसभा के, लोकसभा के, उनसे भी आग्रह किया, चिट्ठी लिखे उनको भेजी कि आप लोग प्राइम मिनिस्टर से टाइम लें, हम सब मिलकर जाते हैं, उनको अवगत करवाते हैं और उनसे कुछ ना कुछ प्रॉमिस करवाते हैं हिमाचल के प्रति। तो अभी तक तो मुझे कोई जवाब उसका आया नहीं है और मुझे विश्वास है कि अनुराग जी भी हिमाचल प्रदेश से हैं, हमारे नड्डा जी भी हिमाचल प्रदेश से ताल्लुक़ रखते हैं, तो इन लोगों का इंटरवीन करना, प्राइम मिनिस्टर के नोटिस में लाना, और अगर चाहते हैं कि हम सब मिलके जाएं तो उसमें भी मेरी पूरी सहमति है कि मैं भी आपके साथ चलने को तैयार हूं। हम लोग सब मिलकर एकजुट होकर हिमाचल प्रदेश की बात प्रधानमंत्री के सामने रखें ताकि वो कुछ ना कुछ हमारी मदद करें।
मैम, एक अंतिम प्रश्न, जो संसद का सत्र देखने को मिलता हुआ नजर आएगा, विशेष सत्र है मैम, उसको लेकर किस तरह की तैयारी खासतौर पर हिमाचल के संदर्भ में आप जो है क्या करते हुए नजर?
देखिए, मैं पिछली बार भी हिमाचल प्रदेश का मुद्दा पार्लियामेंट में रखना चाहती थी, पर उस वक्त मणिपुर का इशू था, बड़ा जोर से लोगों ने उसको उठाया, तो ज़्यादा समय नहीं हमको मिल पाया, बार बार पार्लियामेंट एडजर्न होती रही। तो इस बार मैं सोच रही हूँ कि अगर टाइम मिलेगा तो तब मैं हिमाचल प्रदेश की बात अवश्य प्रधानमंत्री जी के समक्ष रखना चाहूँगी।
बहुत बहुत शुक्रिया मैम। हिमाचल कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष Pratibha Singh जी थी, जनता टीवी से खास बातचीत कर रही थी। कैमरामैन दीपक चौहान के साथ स्पर्श शर्मा, जनता टीवी, Delhi.